Hello students, welcome to the another class of ICSE 8 science physics का हमने चैप्टर टू स्टार्ट कर लिया, Physical Quantities and Measurement. ठीक है, पीरियड वन हमने पीरियड वन में कुछ टॉपिक हमने पढ़ा था, स्टार्टिंग किया था। तो आज के क्लास में देखते हैं क्या क्या टॉपिक कवर होने वाला है। थोड़ा ध्यान से आप uh, सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड uh, आपके पास कॉपी पेन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप सिर्फ सुन रहे हैं, जैसे क्लास में होता है ना वैसे आपको नोट भी करते रहना। ठीक है, तो देख लेते हैं आज का टॉपिक क्या है। तो आज का टॉपिक में हम लोग uh, आपको कुछ फिगर्स दिख रहे हैं, ठीक है, तो देखते हैं, जानते हैं इनके बारे में क्या है एंड इससे रिलेटेड क्या चैप्टर है। तो हम लोग पढ़ेंगे डिटर्मिनेशन ऑफ डेंसिटी। ठीक है, हमने पिछले क्लास में डेंसिटी के बारे में जाना था, व्हाट इज डेंसिटी। नाउ आज हम सीखेंगे कि किस तरह से डेंसिटी निकाला जाता है ऑफ Regular solid. तो ये जो ब्लू कलर में आप दो फिगर देख रहे हैं ये एक्चुअल Regular solid है, क्योंकि इनका एक डेफिनेट शेप है, है ना, एक Regular शेप है इसका। ठीक है, लेंथ ब्रेथ कुछ है three D and this is also sphere football type का आपको दिख रहा है। तो दिस इज Regular solid. तो Regular solid का किस तरह से डेंसिटी डिटरमाइन किया जाए ये हम सीखेंगे। ठीक है, उस एंड irregular solid. तो ये जो आप स्टोन देख रहे हैं ये irregular solid, इसको हम कोई परफेक्ट शेप का नाम नहीं दे सकते। जैसे परफेक्ट शेप का नाम मतलब ये, ये स्फेयर हो गया, ये क्यूबॉइड हो गया, and there are some two D figures also, rectangle, square, हम लोग इसका नाम दे सकते हैं। लेकिन इसको कुछ ये जो ये ऐसा शेप है कुछ इसको नाम नहीं दे सकते हैं। इवन इसको आ, मतलब जो और भी स्टोन आप आसपास में देखेंगे या कुछ वुड का पीस देखेंगे और भी बहुत सारे आयरन का पीस देखेंगे जो शेप प्रॉपर शेप में नहीं होता है, तो दैट इज irregular solid. ठीक है, Regular solid जो प्रॉपर नोन शेप में रहते हैं, जैसे इस शेप को हम जानते हैं, हमने मैथमेटिक्स में पढ़ा हुआ है, इसको भी आ, हम जानते हैं, हमने मैथमेटिक्स में देखा हुआ है। तो इस तरह के शेप होते हैं Regular एंड इस तरह के शेप जो है इरेगुलर होते हैं। ठीक है, नाउ लेट अस सी कि कैसे हम लोग डिटरमाइन करेंगे Regular solid का। फॉर्मूला मैंने आपको पिछले क्लास में बता दिया, ठीक है, वही फॉर्मूला हम यूज करेंगे। जैसे कि फॉर्मूला क्या था, density is equal to mass of the substance that is M by V divided by volume of the substance. मतलब किसी भी कोई भी सब्सटेंस जिसका मास और वॉल्यूम हमको पता है, हम क्या कर सकते हैं, उसका डेंसिटी निकाल सकते हैं। अगर हमको मास और वॉल्यूम पता नहीं है तो हमको क्या करना होगा, पहले उसका मास और उसका सब उसका वॉल्यूम, सब्सटेंस का मास और वॉल्यूम निकालना होगा, दोनों को डिवाइड करके डेंसिटी निकालना होगा। ठीक है, आ, तो यही सीखेंगे इस क्लास में हम लोग कि कैसे हम लोग जो है वॉल्यूम को डिटरमाइन कर सकते हैं किसी भी। Now first we have to find the mass of the solid using beam balance. Mass कैसे हम लोग करेंगे, बीम बैलेंस, जब तराजू बोलते हैं इसको हिंदी में, जो वेट वेट को नापने के लिए जो बैलेंस होता है दैट इज बीम बैलेंस। तो मास फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, बीम बैलेंस का इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो Regular solid हो या irregular solid हो। ये बहुत ही ईजी है, उसको हम लोग को बीम बैलेंस में डालना है, वो हमको एक रीडिंग दे देगा, दैट इज मास। ठीक है, ना वॉल्यूम अगर फाइंड करना हो तो Regular solid का जो है कुछ स्पेसिफिक फॉर्मूला होता है। मैथ्स में, मैथमेटिक्स में भी जो आप, जो चीज़ आप पढ़ेंगे तो वो फॉर्मूला मैं अभी आपको बताऊंगा। आपको क्या करना है, वो फॉर्मूला को अभी नोट कर लेना है, क्योंकि न्यूमेरिकल्स होंगे फिजिक्स में इसके बेसिस पे जिस पे आपको फॉर्मूला यूज करना है स्टूडेंट्स। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हम, हम लोग अभी करेंगे Regular solid का ध्यान देना है। यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग पे बताया था दो तरह के हम लोग सॉलिड के बारे में पढ़ेंगे, Regular एंड इरेगुलर। फॉर्मूला तो हमारा यही रहेगा चाहे Regular हो या इरेगुलर हो, लेकिन जो वॉल्यूम निकालने, मास निकालने का भी तरीका यही रहेगा, बीम बैलेंस में हमको मेजर करना है। लेकिन जो वॉल्यूम निकालने का तरीका होगा वो Regular solid के लिए अलग होगा एंड इरेगुलर solid के लिए अलग होगा, ठीक है। तो Regular solid के लिए पहले देख लेते हैं कि क्या तरीका है। ये है क्यूबॉइड, ठीक है, जो रेक्टेंगुलर है एंड, uh, जिसका थ्री डी शेप है, लेंथ, ये लेंथ है और ये ब्रेथ है और ये हाइट है। जैसे मैच बॉक्स हो गया, आपका ज्योमेट्री बॉक्स हो गया, आपका लंच बॉक्स हो गया, उसका शेप क्या होता है, क्यूबॉइड होता है। आप, आप शू खरीदते हैं उसमें जो पैकेट मिलता है उसका शेप क्या होता है, क्यूबॉइडल होता है। तो क्यूबॉइड में क्या होता है, मैं अगर डायग्राम से आपको दिखाऊं, यहाँ पर तो एनिमेशन है, डायग्राम से मैं आपको दिखाता हूँ। आप बनाएंगे कैसे क्यूबॉइड को वो भी देख लीजिए। आप ऐसे करके दो रेक्टेंगल बनाना, देखिए ये एक रेक्टेंगल, ठीक है, थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है बट आप स्केल यूज़ करेंगे तो ऐसा आपने आ, खेलते खेलते बहुत बार बनाया होगा। तो ये जो शेप होता है ये एक्चुअली क्यूबॉइड का होता है। उसके बाद ये इससे इसका कॉर्नर जोड़ देंगे, इसका इससे इसका कॉर्नर जोड़ देंगे, इससे इसका कॉर्नर जोड़ देंगे, इससे इसका कॉर्नर जोड़ देंगे। तो ये शेप देखिए सिमिलर टू ये है, तो इसको बोलते हैं थ्री डी शेप। एंड ये क्या है, बेसिकली एक रेक्टेंगल है। ये, ये देखिए, देखेंगे तो आपको रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का थ्री डी व्यू है, ठीक है, जिसमें आपको लेंथ मिल रहा है। ये क्या है, लेंथ है। रेक्टेंगल में लेंथ एंड ब्रेथ होते हैं ओनली, है ना। हमने रेक्टेंगल जो देखा है उसमें लेंथ एंड ब्रेथ होता है, बट इसमें एक हाइट भी होगा। और ये देखिए लेंथ, ये हो गया ब्रेथ एंड ये हो गया हाइट, ठीक है। तो लेंथ ब्रेथ एंड हाइट, तो इसीलिए वॉल्यूम ऑफ द क्यूबॉइड का जो फॉर्मूला है वो length into breadth into height, short में अगर लिखना चाहे तो L into B into H. तो ये हो गया आपका वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड के बारे में। देन ये जो शेप आप देख रहे हैं इसको बोला जाता है स्फीयर, ठीक है। ये सर्कुलर नहीं होता, ये सर्कुलर नहीं होता, दिखने में आपको सर्कुलर लग सकता है, लेकिन ये आ, जैसे फुटबॉल आपने देखा है, वॉलीबॉल आपने देखा है, वो सर्कल है लेकिन वो थ्री डी शेप में है ना, तो दैट इज स्फीयर। तो स्फीयर का भी वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, four by three pi R cube. अब इसमें ये पाई है, आर है, इसका क्या मीनिंग होता है ये बता देता हूँ। देखिए पाई का मतलब होता है, पाई का एक वैल्यू होता है actually, pi is equal to होगा तो पाई को इस तरह से आप लिखेंगे, लिखने का तरीका होता है ऐसे ऐसे करके एक ऊपर अपर एरो दे दीजिए उसके ऊपर पे ये लाइन, तो ये हो गया पाई। तो पाई इज इक्वल टू होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन, इस वैल्यू को लिख लीजिए, और डेसिमल में इसका वैल्यू होता है थ्री पॉइंट वन फोर, ये पाई का वैल्यू है, प्लीज नोट, ठीक है। एंड आर मतलब क्या होता है, आर मतलब होता है स्टूडेंट्स रेडियस, है ना। जैसे सर्कल होता है ना, सर्कल, सर्कल का सेंटर से लेकर उसके, अ, उसके बाउंड्री तक जो है, जो, अ, डिस्टेंस है उसको क्या कहा जाता है, रेडियस कहा जाता है। उस तरह से स्फीयर का भी रेडियस होता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा सेंटर से वो होगा स्फीयर का radius. And four by three ये फॉर्मूला का पार्ट है, four by three pi R cube, ये हमारा क्या हो जाएगा, अ, रेड, अ, तुम आपका स्फीयर का, अ, वॉल्यूम का फॉर्मूला, ठीक है। तो ये हम वॉल्यूम निकालना सीख रहे हैं। देन, अ, नेक्स्ट हम देखेंगे, अ, क्यूब का। ये जो शेप देख रहे हैं आप क्यूब है, ये एक्चुअली क्या है, स्क्वायर का थ्री डी शेप। जैसे ये रेक्टेंगल का थ्री डी शेप हो गया, ये हो गया स्क्वायर का थ्री डी शेप। तो स्क्वायर का सभी साइड आपको इक्वल होता है ये पता है, तो इसका भी जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट होगा क्यूब का वो तीनों इक्वल होगा, ठीक है। तो volume of cube is equal to हो जाएगा क्या, side cube, side into side into side, ठीक है। फॉर्मूला लिख लीजिए। एक और शेप आपको बताते हैं, ये हो गया, देखिए ये क्या है, आ, ये है आपका सिलेंड्रिकल शेप। इस, इसको अगर आप ड्रॉ करना चाहें तो आप कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, इसको आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, ऊपर में एक सर्कल दिया, ठीक है, यस, नीचे में एक सर्कल दिया। जैसे आपका बोतल होता है ना जो ऊपर से नीचे पैरेलल होता है वो सिलेंड्रिकल शेप हो गया, जो कंटेनर होता है वो हो गया सिलेंड्रिकल शेप, तो ये हो गया सिलेंड्रिकल शेप, ठीक है। तो इसका भी वॉल्यूम का अलग फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला क्या है, इसका वॉल्यूम का फॉर्मूला है, अ, पाई, अ, आर स्क्वायर एच। तो पाई का तो मैंने आपको बता दिया, सेम वैल्यू यहाँ पर भी होगा ट्वेंटी टू बाई सेवन और डेसिमल में होगा तो थ्री पॉइंट वन फोर। आर मतलब होता है रेडियस, ये रेडियस कहाँ से आएगा, देखिए ये जो सिलेंडर शेप है इसका ऊपर में सर्कुलर है और नीचे में भी सर्कुलर है। अगर इसको आप ऊपर से देखेंगे तो आपको ऐसा गोल सर्कल दिखेगा, तो दैट मीन्स इसका कुछ ना कुछ रेडियस होता होगा। तो ये जो रेडियस है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का लेंथ है, वो होगा ये रेडियस, ठीक है। R stands for radius and H stands for height, H stands for height. ये जो, ये जो यहाँ से यहाँ तक का इसका लेंथ है ये एक्चुअली क्या हो गया, ये हो गया हाइट, ठीक है। तो ये हमारा तरीका है क्या वॉल्यूम निकालने का ऑफ Regular solid. और सभी का अ, अगर आप मास निकालना है तो उसको क्या करना है, उसके लिए आपको बीम बैलेंस का यूज इस्तेमाल करना है मास निकालने के लिए। तो जब मास निकल जाएगा एंड वॉल्यूम निकल जाएगा तो डेंसिटी आप कैसे निकालेंगे, density is equal to mass by volume, M by V, ठीक है। Density is equal to mass by volume, formula को याद कर लीजिए एंड ये फॉर्मूलाज भी आपको याद कर लेना होगा। मैथमेटिक्स में भी आपको ये मिलेगा जब आप मेंसुरेशन चैप्टर करेंगे, सरफेस एरिया वॉल्यूम का एक चैप्टर रहता है जिसमें ये फॉर्मूला आपको मिलेगा। बट फिलहाल फिजिक्स में फर्स्ट चैप्टर में ही, सेकंड चैप्टर में ही है, तो आपको अभी इसको पढ़ लेना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हाउ टू फाइंड या how to determine the density of regular solid. अगर आपको क्वेश्चन भी पूछा जाए what is the formula to find the density, तो ये फॉर्मूला लिखेंगे। What is the formula to find volume of cuboid, sphere, cube and cylinder. Physics में जनरली ये फॉर्मूला पूछा नहीं जाता है, बट न्यूमेरिकल्स दे देते हैं तो न्यूमेरिकल्स में कभी-कभी ये फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ता है, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा।
नेक्स्ट है एक एग्जाम्पल, ठीक है। एग्जाम्पल में क्या बोला है, mass of cube of iron is cube of iron. देखिए यहाँ पे क्यूब बोला गया है, ठीक है। तो क्यूब का शेप ऐसा होता है, क्यूब का अभी हमने देखा है एक स्क्वायर होता है जिसका लेंथ ब्रेथ हाइट आप बोल सकते हैं सब सेम होगा। क्यों? क्योंकि स्क्वायर का जो शेप होता है, जो साइड होता है वो इक्वल होता है, है ना। तो cube of iron of side three centimetre बोला है, यानी कि साइड इज इक्वल टू कितना है, थ्री सेंटीमीटर। और ये मास ऑफ क्यूब, मास कितना दिया हुआ है, मास इज इक्वल टू दिया हुआ है टू हंड्रेड एंड टेन ग्राम, ठीक है। तो मास दिया हुआ है two hundred and ten gram and one side दिया हुआ है थ्री सेंटीमीटर। आपको बोला है what is the density of the cube of the iron, तो इसका डेंसिटी निकालने के लिए बोला है। क्या निकालने बोले? डेंसिटी निकालने के लिए। तो हमको पता है, वी नो, हम लिखेंगे that density is equal to mass by volume. Density is equal to क्या होता है, mass by volume. Now we already have mass, mass हमके हमारे पास दिया हुआ है, मास कितना है टू हंड्रेड एंड टेन ग्राम, ठीक है। एंड वॉल्यूम चाहिए तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब का क्या फॉर्मूला है, अभी अभी हमने सीखा, volume of cube is equal to होता है क्या, साइड क्यूब, है ना। अभी अभी तो फॉर्मूला देखा था, याद नहीं है तो मैं फिर से दिखा देता हूँ। देखिए ये रहा वॉल्यूम ऑफ क्यूब, क्या है वॉल्यूम ऑफ क्यूब है साइड क्यूब, ठीक है ना। ये ये रेड वाला देखिए जो नीचे में दिख रहा है, ठीक है, ये वाला, तो ये वॉल्यूम ऑफ क्यूब हो गया साइड क्यूब। तो अभी हम लोग इसका वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो ये साइड इसका कितना है, साइड है इसका थ्री सेंटीमीटर, तो साइड क्यूब मतलब थ्री सेंटीमीटर क्यूब, तो ये कितना हो जाएगा three centimetre into three centimetre into three centimetre, तो three centimetre into three centimetre into three centimetre, तो ये कितना हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा twenty seven centimetre cube, twenty seven centimetre cube इसका क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया। तो डेंसिटी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डेंसिटी इज इक्वल टू हो जाएगा मास बाय वॉल्यूम। मास हमारे पास है टू हंड्रेड एंड टेन ग्राम, ठीक है, एंड वॉल्यूम इसमें क्या है ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर क्यूब। तो इसका कैलकुलेशन करेंगे अभी हम लोग, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, सेवेंटी बाई नाइन, ये और कटेगा नहीं तो इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे, ठीक है। नाइन्टी, चलिए डिवाइड करते हैं रफ में, सेवेंटी डिवाइडेड बाई नाइन, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, है ना, नाइन सेवन टू होता है, तो ये माइनस करेंगे तो ये सेवन आएगा यहाँ पे, पॉइंट से जीरो, फिर से नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, अच्छा इसका मतलब ये चलता जाएगा seven point seven seven seven, तो ये हम लोग लिख देंगे अप्रॉक्स में लिखेंगे सेवन पॉइंट सेवन एट, ठीक, क्योंकि ये seven point seven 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 चलता जाएगा तो सारा सेवन तो नहीं लिखेंगे हम लोग, लिखेंगे सेवन पॉइंट सेवन एट। अब यहाँ पर देखिए ग्राम और सेंटीमीटर, मतलब ये सीजीएस यूनिट में आएगा, ठीक है, तो ग्राम सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, माइनस ग्राम आपका ये जो माइनस थ्री है क्यों, क्योंकि ये सेंटीमीटर क्यूब नीचे था इसलिए जब इसको ऊपर लेके आए तो ये माइनस थ्री हो गया। तो ये जो यूनिट है ना, इसमें भी बच्चे बहुत बार गलती कर देते हैं। तो ये यूनिट अगर आपको समझ में नहीं आया ये कैसे आया है, प्लीज़ आस्क मी, ठीक है, क्योंकि ये सीजीएस यूनिट है जो मैंने पिछले क्लास में ऑलरेडी समझा दिया है, लेकिन आंसर में आप इस यूनिट को कैसे लिखते हैं ये अगर आपको समझ में नहीं आया है please don't hesitate to ask me, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यूनिट नहीं लिखते ना बच्चे तो फिजिक्स में क्या होता है, मार्क्स काट दिया जाता है, ठीक है, यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए कभी कभी आपको ऐसा यूनिट ये सब का वन वन मार्क्स क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो इसलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो आपको आई थिंक किस तरह से इस तरह का क्वेश्चन को सॉल्व करना है इसका थोड़ा सा आइडिया जरूर मिला होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे तो हम और न्यूमेरिकल्स करेंगे ही करेंगे। तो ये हमारा Regular पार्ट का खत्म हुआ है। अभी हम लोग देखेंगे how to determine the density of irregular solid. तो ये वाला पिक्चर मैंने आपको पहले ही दिखाया था, एक Irregular solid. तो मास तो आपका निकल जाएगा, कैसे निकलेगा, बीम बैलेंस को यूज करेंगे मास निकल जाएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि density of irregular जिसका कोई परफेक्ट शेप नहीं है उसको हम लोग कैसे निकाले। Regular शेप का तो फॉर्मूला है, फॉर्मूला से निकल जाएगा, इसका तो कोई लेंथ ब्रेथ हाइट आप प्रॉपर निकाल भी नहीं पाएंगे, ना रेडियस निकाल पाएंगे प्रॉपर। तो इसका डेंसिटी निकालने के लिए बहुत ही अनोखा तरीका है एंड एक एक्सपेरिमेंटल तरीका है, मतलब मजा आता है इस करके, ठीक है। इवन बहुत ही कॉमन चीज़ है ये, आप देखेंगे अभी। तो first we have to find the mass of the solid using beam, beam balance. Okay, mass तो हम डेंसिटी हमको निकालना है, तो यहाँ पर टॉपिक क्या है, डेंसिटी कैसे फाइंड करें। तो डेंसिटी निकालना है तो डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, obviously density is equal to M by V होता है। तो this is, this is obvious that first we will find the mass of the solid and and to find the mass I already told you we have to use beam balance. तो हमने इसमें क्या करना है, बीम बैलेंस यूज करना है, ठीक है। तो मास निकल जाएगा इसका। Now real challenge is to find the volume of the irregular shape, ठीक है। Irregular शेप में वो क्यों है, क्योंकि ना इसका हम ठीक से लेंथ निकाल पाएंगे, ना ब्रेथ निकाल पाएंगे, ना हाइट निकाल पाएंगे, ना रेडियस निकाल पाएंगे, नथिंग, ठीक है। तो to find the volume of the given solid, given solid we will use displacement method, ठीक है। तो ये वॉल्यूम फाइंड करने के लिए हम क्या मेथड यूज करेंगे, इसमें हम यूज करेंगे displacement method. Now what is displacement method, इस चीज को आप समझिए कि डिस्प्लेसमेंट मेथड एक्चुअली है क्या। तो इस, इसको मैं एक एक्सपेरिमेंट, एक एक्टिविटी के जरिए मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही जल्दी समझ में आ जाएगा। एक कंटेनर ले रहा हूँ मैं, ठीक है। इस कंटेनर में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया पहले, ठीक है, कंटेनर में पानी डाला। अब मैं क्या करूंगा, ये जो स्टोन है इस स्टोन को इसमें डालूंगा।
तो अगर, अगर, अगर आप ये चीज़ घर पे भी करेंगे ना, एक कंटेनर में आपने ऐसे छोटा सा कंटेनर में पानी लिया और बड़ा सा पत्थर या कुछ भी सामान उसके अंदर पे डाल दिया, तो आप देखेंगे, you must agree with me कि आप उसका जो वाटर लेवल है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, लाइक दिस। जैसे मैंने इस स्टोन को डाल दिया यहाँ पर तो वाटर लेवल क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। ये होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि स्टोन ने जो है थोड़ा सा स्पेस ऑक्यूपाई कर लिया उसमें डालने की वजह से, एंड जितना स्पेस उसने ऑक्यूपाई किया, जितना उसका, उतना ही पानी जो है ऊपर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। और वो स्टोन कितना स्पेस ऑक्यूपाई करेगा मालूम है आपको, वो स्पेन, वो जो स्टोन है या जो इरेगुलर सॉलिड है वो उतना ही स्पेस ऑक्यूपाई करेगा जितना उसका वॉल्यूम है। नाउ इसी को कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। देखिए वाटर लेवल पहले क्या था, वाटर लेवल पहले यहाँ तक था, मार्क कर देते हैं इसको, इसको मार्क कर देते हैं। वाटर लेवल देखिए पहले यहाँ तक था। नाउ जैसे ही मैं स्टोन को इसमें डाल रहा हूँ, ठीक है, स्टोन को इसमें डालते ही देखिए वाटर लेवल यहाँ से कहाँ पहुंच गया, वाटर लेवल यहाँ तक पहुंच गया। तो ये हुआ हमारा डिस्प्लेसमेंट, ये जो है ये पोर्शन क्या हुआ, वाटर का डिस्प्लेसमेंट हुआ। नाउ ये डिस्प्लेसमेंट एक्चुअली इक्वल टू कितना होगा, equal to volume of this irregular solid. तो ये जितना वाटर डिस्प्लेस हुआ, मतलब यहाँ से यहाँ तक जितना वाटर गया, अगर इसका वॉल्यूम हम निकाल लेते हैं किसी तरीके से, अगर इसका वॉल्यूम हम निकाल पाते हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं, पता कर पाएंगे कि इस सॉलिड का वॉल्यूम कितना है। नाउ ये जो लिक्विड डिस्प्लेस हुआ है इसका वॉल्यूम निकालना बहुत ईजी है, ठीक है। क्या करेंगे, इसके लिए हम एक मेजरिंग सिलेंडर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। क्या इस्तेमाल करेंगे, मेजरिंग सिलेंडर। मेजरिंग सिलेंडर क्या होता है, मेजरिंग सिलेंडर एक केमिस्ट्री लैब में आपको बहुत दिखेगा, एक, एक तरह का कंटेनर ही होता है जिसमें जो है मार्किंग लगे होते हैं। जैसे इसमें मार्किंग नहीं है, इसमें क्या है, मार्किंग लगे हुए हैं, ठीक है। तो ये मार्किंग आपको बताएगा जहां तक, अगर यहाँ तक डाल रहे हैं तो टेन एम एल का लिक्विड है, ट्वेंटी एम एल है, थर्टी एम एल है, इस तरह से मार्किंग जो है आपको बताएगा। नाउ देखिए ये वाटर जो भी था, अगर हम इसको जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ उतना वाटर को मेजरिंग सिलेंडर में डाल देंगे तो मेजरिंग सिलेंडर एक रीडिंग में जहां तक ये वाटर आया है उतना हो जाएगा उस इरेगुलर सॉलिड का जो है वॉल्यूम, ठीक है। क्लियर है displacement method, I hope it is clear. अगर क्लियर नहीं है तो मैं बार बार बोलता हूँ, please don't hesitate to ask me, ठीक है। जितना आप पूछेंगे, बातचीत करेंगे, उतना चीज़ क्लियर होगा, ठीक है, और आपके मन से डर हटेगा साइंस का, ठीक है। तो ये डिस्प्लेसमेंट समझ में आया कैसे डिस्प्लेसमेंट के जरिए, मतलब ये जितना लिक्विड यहाँ पर है ना, जितना वाटर यहाँ पर है, ये actually equal to the volume of that irregular solid जो हमने लिया था, जिसका हमने डेंसिटी फाइंड करना था, ठीक है। Now activity to understand the process to find the volume of irregular solid using measuring cylinder. तो जो चीज़ मैंने अभी आपको बताया कि कैसे वॉल्यूम फाइंड करना है, उसी चीज़ को इसमें फिर से एक एक्टिविटी के जरिए हम समझेंगे। Measure the mass of the irregular solid by using beam balance, तो ये फर्स्ट हमने कर लिया। Let the mass be m gram, हम ले लेते हैं कि जो मास है वो कितना है, एम ग्राम है। सर्टेन क्वांटिटी कुछ ना कुछ तो आपको मिलेगा।
कुछ ना कुछ तो आपको मिलेगा। Let's say it's m gram. Now step two, take a measuring cylinder and fill it partly by water as shown in figure. Note the level of water, let it be V1 ml, ठीक है। तो एक हम लोग क्या लेंगे, एक मेजरिंग सिलेंडर लेंगे। मेजरिंग सिलेंडर मैंने आपको अभी दिखाया, ठीक है, ओके। मेजरिंग सिलेंडर में क्या रहेगा, ऐसे करके मार्किंग रहेगा, राइट। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, पानी लेंगे, ये हमने ले लिया पानी। मेजरिंग सिलेंडर डायरेक्ट, अगर हम लोग दो कंटेनर यूज नहीं करके एक ही कंटेनर यूज कर रहे हैं तो कैसे होगा। ये पानी ले लिया हमने और यहाँ पर कि, कितना कितना इसका रीडिंग है ये हमने मार्क कर लिया। सपोज ये हमने ले लिया कि अभी यहाँ पर वी वन लेवल तक का पानी है, क्लियर है। Note the level of the water, तो हमने लेवल ऑफ द वाटर को नोट कर लिया। स्टेप थ्री में हम क्या कर रहे हैं, tie the solid with a thread and carefully lower the solid in the water content in the measuring cylinder, ensure no water splashes out, note the level of water again, let it be V2 ml, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, जिस Irregular solid का हम वॉल्यूम नापना चाहते हैं, सपोज ये मेरा एक Irregular solid है, मैं क्या करूंगा, इसको एक थ्रेड से अच्छे से टाई करूंगा, ठीक है। थ्रेड से अच्छे से टाई करके इसको इसके अंदर डालूंगा एंड इस तरह से अंदर डालूंगा इसका ये हल्के से कि पानी जो है इसमें से बाहर नहीं गिरना चाहिए, ठीक है। एनफ स्पेस होना चाहिए, क्योंकि ये स्टोन को या जो भी Irregular solid है इसको डालते ही मेरा जो वाटर लेवल है वो क्या होगा, ऊपर की तरफ राइज हो जाएगा। तो लेट्स से कि ये अभी नया जो वाटर लेवल है वो यहाँ पे आ गया है, ठीक है। डिफरेंट कलर यूज कर लेता हूँ ताकि समझ में आ जाए। अब मान लेते हैं ये स्टोन जो Irregular solid है वो डालने की वजह से जो वाटर लेवल है वो कहाँ तक आ गया है, यहाँ तक आ गया। इसको हम मार्क कर देते हैं V2 लेवल। और यहाँ पर तो ऑलरेडी मेजरिंग सिलेंडर में डायरेक्टली कर रहे हैं तो यहाँ पर मार्किंग या रीडिंग तो ऑलरेडी होगा, ठीक है। तो इसका ये जितना वाटर डिस्प्लेस हुआ, इतना वाटर डिस्प्लेस हुआ है, तो ये हो जाएगा इस Irregular solid का वॉल्यूम, ठीक है। एंड इसको हम कैसे निकालेंगे, ये जो V2 है उसमें से V1 को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो find the volume of the solid by find the difference of V2 and V1। तो V2 से V1 को माइनस करके जो वैल्यू आएगा वो हो जाएगा हमारा क्या, volume of the irregular solid, ठीक है, जो कि V2 माइनस मान लेते हैं कि वो V2 minus V1 centimetre cube है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया किस चीज का, कैसे हम Irregular solid का वॉल्यूम निकालेंगे यूजिंग ए मेजरिंग सिलेंडर। तो ये डायग्राम से मैंने आपको दिखाने का कोशिश किया है। एंड जो भी डिफरेंस रहेगा ना लेवल का, पहले ये लेवल था बाद में ये लेवल, ये दोनों का लेवल का डिफरेंस को ही हम लोग जो है माइनस करके निकाल देंगे उसका वॉल्यूम, ठीक है। ये हो गया मेजरिंग सिलेंडर से हम कर सकते हैं। सेम चीज एक यूरेका कैन को भी यूज करके हम कर सकते हैं ना। यूरेका कैन किस तरह का होता है मालूम है, मैं आपको एक डायग्राम दिखा देता हूँ। यूरेका कैन कुछ इस तरह का होता है, आ, ऐसा आपको एक कंटेनर मिलेगा जिसमें इस एक तरफ में इस तरह से जो है एक ओपनिंग रहेगा ये।
इस तरह का। तो इससे क्या होगा कि पानी अगर इस लेवल के ऊपर आएगा तो इसमें से फ्लो होके अगर यहाँ पे कोई कंटेनर रखते हैं तो उसमें आके गिरेगा। तो इस तरह का एक कैन होता है यूरेका कैन. तो इससे कैसे हम लोग मेजर करेंगे? Place an eureka can on the table of a measuring cylinder, ठीक है, with a measuring cylinder under its spout. ये जो चीज है ना इसको बोलते हैं स्पाउट, यहाँ से पानी निकल के आएगा, ये है क्या स्पाउट। क्या बोला है? Place an eureka can on the table with a measuring cylinder under spout. तो इसके नीचे एक मेजरिंग सिलेंडर को रखने के लिए कहा गया है। ये मान लीजिए हमारा मेजरिंग सिलेंडर है जो ठीक इसके नीचे अगर पानी गिरेगा तो इसमें आके गिरेगा। तो व्हेन नाउ बोला pour water into it until it is it starts overflowing through the spout. मतलब आपको यहाँ पे पानी डालना है इस यूरेका कैन में। कब तक पानी डालना है? जब तक ये क्या नहीं हो जाता है, ओवरफ्लो हो, नहीं हो जाता। अब ओवरफ्लो अगर इसके बाद होगा तो ये कहाँ से गिरेगा? यहाँ से गिरेगा, है ना। तो बोला जब ये ओवरफ्लो स्टार्ट होना शुरू हो जाए तब आप पानी डालना पानी डालना बंद कर दीजिए इसमें। तो जितना पानी ओवरफ्लो हो जाएगा वो इसमें आ जाएगा, उस पानी को फेंक दीजिए। तो अभी आपका जो यूरेका कैन है वो एकदम ऊपर यहाँ तक फील्ड है, इसमें कुछ भी डालेंगे तो पानी इसमें आ जाएगा। और जो एक्स्ट्रा पानी हमारा निकला था वो यहाँ पे आया, उसको भी हमने फेंक दिया, ये भी अभी खाली है, ठीक है। अब देखिए कैसे हम लोग मेजर करेंगे जो है इरेगुलर सॉलिड को। फिर से हम लोग वही चीज़ को रिपीट करेंगे। क्या करेंगे हम लोग अभी एक इरेगुलर सॉलिड को बांध करके, धागे से बांध करके इसमें डालेंगे, ठीक है। ऐसे करके इरेगुलर सॉलिड एक धागे से बांध करके इसमें हल्के से डालेंगे, ठीक है। The solid displaces water equal, जैसे हम इसमें डालेंगे तो ऑब्वियसली ये थोड़ा पानी डिस्प्लेस करेगा, वो पानी जब डिस्प्लेस करेगा वो एक्चुअली क्या होगा, ऊपर की तरफ राइज करने की कोशिश करेगा। और जैसे ही पानी ऊपर की तरफ राइज करने की कोशिश करेगा इसके वजह से वो पानी एक्चुअली क्या रह नहीं पाएगा, वो पानी इसके थ्रू से किस में आ जाएगा, इसके थ्रू से इस मेजरिंग सिलेंडर में आ जाएगा। तो आप देखिए इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाया हुआ है और कुछ नहीं। तो जितना पानी इस स्टोन ने इसमें डाल दिया वही उसका वॉल्यूम होगा, है ना। तो ये सेम चीज कर रहे हैं, मेजरिंग सिलेंडर में जो चीज किया था उसको हम यूरेका कैन को यूज करके भी सेम ही चीज कर रहे हैं। मेजरिंग सिलेंडर में वहीं पर ही मेजर हो रहा हो जा रहा था दोनों वॉल्यूम को माइनस करके, जबकि यहाँ पर कोई माइनस करने का जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ से उतना ही पानी इसमें आएगा जितना इसका वॉल्यूम है। तो जस्ट रीडिंग को नोट कर लेना है, वही होगा इसका वॉल्यूम, ठीक है। तो वो बोला the solid displaces water equal to its own volume which overflows through the spout and gets collected in the measuring cylinder. तो ये मेजरिंग सिलेंडर में कलेक्ट हो जाता है, तो जितना भी इस वाटर इसमें कलेक्ट होता है वही हो जाएगा क्या, इस इरेगुलर सॉलिड का वॉल्यूम, ठीक है। तो यूरेका कैन से अगर आपको क्वेश्चन पूछे, मैं इसलिए समझा रहा हूँ, पूछ सकता है ये, हाँ, अगर यूरेका कैन से आपको पूछे कि किस तरह से मेजर किया जाता है वॉल्यूम को, तो वो इस तरह से मेजर किया जाता है। प्लीज विथ डायग्राम इसको अच्छे से याद करना है, ठीक है। Note the volume of the water collected in the can. Ultimately ये जो मेजरिंग सिलेंडर है, मेजरिंग कैन है, इसमें जो भी आपका वॉल्यूम, जितना भी वाटर कलेक्ट हुआ है उसका वॉल्यूम को मेजर कर लेना है, ठीक है।
तो आज की क्लास में हमने इतना ही करना था कि कैसे हम, मैंने बताया डेंसिटी कैलकुलेट करते हैं किसी Regular या irregular solid का। तो उसके लिए मास एंड वॉल्यूम चाहिए हमको। मास बीम बैलेंस से हम निकाल देंगे। वॉल्यूम निकालने का अलग अलग तरीका है। अगर आपका Regular solid है तो उनके कुछ डिफ, डिफाइन किए हुए फॉर्मूला है, उसको आपको करना होगा। और अगर irregular solid है तो जो तरीका मैंने बताया कि किस तरह से यूरेका कैन को यूज़ करके आप कर सकते हैं या फिर मेजरिंग सिलेंडर को यूज़ करके कर सकते हैं, या फिर फर्स्ट वाला मेथड जो मैंने बताया कि जितना वाटर राइज हो रहा है उतना वाटर को दूसरे मेजरिंग सिलेंडर में डाल के, तो कोई भी मेथड से जो है irregular solid का वॉल्यूम निकाला जा सकता है। अल्टीमेटली वॉल्यूम निकालने के बाद जो फॉर्मूला हमको यूज़ करना होगा डेंसिटी निकालने का, वो क्या होगा, density is equal to M by V, D is equal to क्या हो जाएगा, एम बाई वी, ये है फॉर्मूला, ठीक है। What is the density of irregular solid whose mass is 310 gram, volume is 40 centimetre cube, बहुत इजी क्वेश्चन है। What is the density of irregular solid whose mass is 78 gram and volume is 10 centimetre cube, एकदम सेम क्वेश्चन है, ठीक है। और कैलकुलेशन ध्यान से करना है, अगर डेसिमल में आता है तो आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Write the formula to calculate density of a volume, तो d is equal to क्या होगा, एम बाई बी। आप क्या लिखेंगे, is equal density is equal to, first में फर्स्ट जो टॉपिक पढ़ा था उसी में ये दिया हुआ था, मास ब्रैकेट में लिखेंगे एम बाय वॉल्यूम, ब्रैकेट में लिखेंगे वी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज के क्लास में हम इतना ही करते हैं, ये होमवर्क आप कर लीजिएगा एंड uh, कुछ और न्यूमेरिकल्स भी हम लोग सॉल्व करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि इस क्लास इस टॉपिक से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स काफ़ी ज़्यादा है आपके बुक में, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।